नमस्कार, मैं नीति एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल StorywithNeety में, और आशा करती हूँ कि आप सब जहाँ होंगे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। तो आज की कहानी जो मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ उसका नाम है First Love। तो आइए सुनते हैं इस कहानी को मेरे साथ, यानी आपकी अपनी नीति के साथ। शिवानी अपने कॉलेज की टॉपर थी। सिर्फ पढ़ाई में ही नहीं बल्कि सुंदरता के मामले में भी कॉलेज में उसके टक्कर की कोई थी नहीं। उसकी सभी सहेलियाँ अक्सर उसे उसकी खूबसूरती को लेकर छेड़खानी किया करती थी। वो उसको कहती कि यार शिवानी, ऊपर वाले ने तुझ में कोई कमी ही नहीं छोड़ी, काश तेरी तरफ की थोड़ी सुंदरता इधर भी मिल जाती तो कसम से बता रही हूँ, लड़कों की तो लाइन ही लग जाती मेरे लिए। इस बात पर अक्सर शिवानी मुस्कुराते हुए बोलती, बस बस, अब इतनी भी कहीं हूर की परी नहीं हूँ, लेकिन जिस तरह तुम लोग मुझे तंग करती हो देखना एक दिन फुर से उड़ जाऊँगी। शिवानी ने इस साल भी पूरे कॉलेज में टॉप किया था और अब की साल उसका कॉलेज में लास्ट ईयर था। वहीं कॉलेज में कहानी के हीरो की एंट्री होती है। करण नाम का वो लड़का क्लास में प्रवेश करता है, लेकिन ये पहली बार था जब किसी लड़के ने क्लास में एंट्री की हो और उसकी नजर शिवानी पर ना रुकी हो। करण क्लास में जाकर अपनी डेस्क पर बैठ गया। जब लेक्चर शुरू हुआ और अभी टीचर ने बोर्ड पर कुछ लिखा ही था कि तभी शिवानी ने खड़े होकर अपना क्वेश्चन टीचर से पूछा। टीचर से जवाब पा लेने के बाद शिवानी ने स्माइल करते हुए अपनी नोटबुक में जवाब लिखा और बुक को बंद करके साइड में रख दिया। लेकिन किसी का मुँह जो शिवानी को खड़े होते ही देखकर खुला था वो शायद बंद होना ही भूल गया था। करण का मुँह ज्यों का त्यों ही खुला रह गया था। जो भी टीचर क्लास में आता या आती वो पढ़ाई के अलावा भी शिवानी का हालचाल जरूर पूछती, क्योंकि शिवानी अपने हुनर की वजह से सभी टीचर की चहेती थी। शिवानी की खूबसूरती में एक भी पैसे की कमी नहीं थी, लेकिन उसके स्वभाव से उसकी सादगी झलक रही थी। अपनी फ्रेंड से हंसकर बात करना और साथ दूसरों की हेल्प करना, ये सब करण को शिवानी की ओर आकर्षित कर रहा था। लेकिन ये शिवानी के लिए करण का आकर्षण नहीं, बल्कि ये तो पहली नजर में हुआ प्यार था। फिजिक्स के सर ने क्लास को नए स्टूडेंट से इंट्रोड्यूस करवाने के इरादे से करण को आवाज लगाई। सर की वो आवाज करण के कानों तक तो पहुँची, लेकिन दिमाग तक नहीं, क्योंकि दिमाग तो शिवानी को देखते ही हैंग हो गया था। करण को यूँ शिवानी की ओर एक टक निहारते हुए देख पूरी क्लास मुस्कुरा रही थी।
वहीं दूसरी ओर सर की बात पर करण की ओर से कोई रिएक्शन ना पाकर सर ने एक बार तेज़ी से करण को आवाज़ दी। इस आवाज़ ने करण का ध्यान भंग कर दिया था और करण हड़बड़ाते हुए, जी सर, कहकर जैसे ही उठा, उसने अपना लैपटॉप नीचे गिरा दिया, जो उसने अपनी गोद में रखा हुआ था। क्लास के स्टूडेंट की मुस्कान अब हँसी में बदल गई थी और सब करण के इस व्यवहार के लिए उस पर हंस रहे थे। करण ने अपना लैपटॉप टेबल पर रखा और सर की ओर देखते हुए बोला, जी सर। सर ने कहा, करण अपना इंट्रो क्लास को तो दो। जी सर। सर मेरा नाम करण है, मैंने इस साल ही एडमिशन लिया है। करण आगे कुछ बोलता कि तभी सर ने करण को टोकते हुए कहा, बेटा शायद तुमने मेरी बात को ध्यान से नहीं सुना, तुम्हें क्लास को इंट्रो देना है। मैंने तो तुम्हारी प्रोफ़ाइल पहले ही पढ़ी हुई है। सर की इस बात ने क्लास के बाकी स्टूडेंट के चेहरे पर एक बार फिर हँसी ला दी थी। खैर, सर की इस बात के बाद करण ने पूरी क्लास को इंट्रो दिया। जहाँ क्लास के सभी स्टूडेंट उसको इंट्रो देते हुए देख रहे थे, वहीं शिवानी अपनी ही किताबी दुनिया में उलझी हुई थी। लेकिन जब करण ने बताया कि सेकेंड ईयर उसने 93 परसेंट मार्क्स जो है हासिल किए हैं, इस बात को सुनते ही शिवानी ना चाहते हुए भी करण की ओर देखने लगी। एक पल को उन दोनों की नज़र मिली, लेकिन अगले ही पल शिवानी फिर अपनी किताबों में गुम हो गई। दीप्ति, जो कि शिवानी की बेस्ट फ्रेंड थी, उसने शिवानी को छेड़ते हुए कहा, अरे मेरी कल्पना चावला, लगता है तुझे पढ़ाई में टक्कर देने वाला क्लास में आ गया है। अब देखने में भी काफ़ी हैंडसम है। मैं तो कब का इस पर लाइन मारना शुरू कर देती, लेकिन कमबख्त जब से आया है तेरी ही ओर निहारे जा रहा है। शिवानी ने दीप्ति की बात पर एक छोटी सी स्माइल करते हुए कहा कि अरे, उसकी और उसकी बुक बढ़ा दी। क्लास ओवर होने पर करण के साथ बैठे लड़के ने अपना नाम राजदीप बताते हुए हाथ मिलाया उससे। But you can call me Raju. ये राजू एक बात बताएगा। अभी करण ने इतना ही कहा था, तभी राजू ने करण को बीच में टोकते हुए बता, बताया। उसका नाम शिवानी है, वो हमारे क्लास की टॉपर है। राजू की ये बात सुनकर करण हैरान हो गया। भाई राजू, तुझे कैसे पता? मैं तुझसे उस लड़की के बारे में ही पूछने वाला हूँ। इस बात पर राजू हंस दिया और हँसते हुए कहा कि मैं अकेले क्या पूरी क्लास को पता है कि जब से तू क्लास में आया है, तब से उस लड़की को देखने में लगा है। राजू की बात सुनकर करण थोड़ा छिप गया। राजू ने आगे बोलते हुए कहा कि करण भाई, तू अकेला नहीं जो शिवानी को देख रहा है। क्लास के सभी लड़के उस पर लाइन मारते हैं, लेकिन वो किसी की ओर आँख उठाकर भी नहीं देखती। अब किसी की हिम्मत ही नहीं होती कि कोई उससे जाकर बात कर ले। खैर, तू अभी नया है, कुछ दिन में तुझे खुद समझ में आ जाएगा कि तू अपना लव लेटर गलत पते पर भेजने की सोच रहा था।
पहले तो करण को भी लगा कि शायद ये सिर्फ़ शिवानी के लिए उसके दिल में एक लगाव है, जो मुझे शिवानी की ओर खींच रहा है। मैं इस कॉलेज में पढ़ाई करने आया हूँ और पढ़ाई पर ही ध्यान देना होगा। लेकिन दिक्कत तो तब हुई जब कॉलेज से घर जाने के बाद भी शिवानी का ख्याल करण के दिमाग से नहीं निकल रहा था। ऊपर से राजू की बात कि आज तक कोई लड़का शिवानी से बात नहीं कर सका। करण पूरी रात बस यही सोच रहा था कि मैं बाकी लड़कों की तरह डरपोक नहीं हूँ। मैं शिवानी से बात करके ही रहूँगा। अगले दिन करण वक्त से पहले ही कॉलेज पहुँच गया। उसने सोच लिया था कि आज वो शिवानी से बात करके ही रहेगा। बस इसीलिए वो कॉलेज के गेट पर खड़े होकर शिवानी के आने का इंतज़ार करने लगा। अचानक करण की नज़र कॉलेज के सामने वाली रोड पर गई। सामने देखते ही करण की साँसें थमने लगी। उसका सारा जोश हवा में उड़ गया था। करण ने देखा कि शिवानी आ रही है, लेकिन ये क्या, शिवानी अकेली नहीं थी। शिवानी के साथ उसके पापा भी आ रहे थे। शिवानी के पापा ने कॉलेज से थोड़ी पहले ही बाइक को रोक दिया और जेब से फ़ोन निकालकर किसी से बातें करने लगे। शिवानी भी बाइक से उतरकर अपने पापा को बाय बोलने के बाद कॉलेज की तरफ़ ही आ रही थी। लेकिन करण की नज़र इस बार शिवानी पर ना होकर शिवानी के पीछे बाइक को यू टर्न में मोड़ते उसके पापा पर थी। कुछ ही सेकंड में शिवानी के पापा की बाइक उसी गली में चली गई जिस गली से अभी अचानक ही करण के सामने आ गई थी। करण का गायब हुआ जोश और विश्वास वापस आ गया था, लेकिन तब तक शिवानी गेट को पार करके कॉलेज कॉरिडोर तक पहुँच गई थी। आखिरकार करण ने शिवानी को आवाज़ लगा ही दी। शिवानी अपना नाम सुनकर रुक गई तो करण दौड़ता हुआ शिवानी के पास आया और शिवानी से कहा, hello Shivani, I am Karan. Yes I know you are Karan. Actually mister Karan, जब तुम क्लास में सबको अपना इंट्रो दे रहे थे तो मैं भी वहीं थी। तो तुम अब दोबारा मुझे अपना क्यों बता, नाम बता रहे हो? बिल्कुल शिवानी जी, आप क्लास में ही थी। आपकी वजह से ही तो मैं सुबह छह बजे से कॉलेज के गेट पर खड़ा आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। क्यों जी? आप हमारा इंतज़ार क्यों कर रहे हैं? आ, क्योंकि वो क्या है ना शिवानी जी, करण ने अपने होठों पर जीभ फिराई। शायद करण जो बोलना चाहता था उसे सोचकर ही उसके होंठ सूख रहे थे। अब ऐसे चुप क्यों हो? बोलो, तुम मेरा इंतज़ार क्यों कर रहे थे? वो क्या है शिवानी? इसी के साथ मौका मिलते ही करण शिवानी के गले लग गया। करण की धड़कन तो उसका सीना फाड़ कर बाहर आने को थी, क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। ये सब इतनी जल्दी हुआ कि शिवानी कुछ समझ ही नहीं सकी, लेकिन जैसे ही शिवानी को समझ आया, उसने करण को धक्का मारते हुए अपने से दूर किया और एक जोरदार थप्पड़ करण के गाल पर रसीद कर दिया। फिर शिवानी ने कहा कि तुमने अभी क्या किया था? क्या तुम्हें थोड़ी भी शर्म है? कॉलेज का दूसरा दिन और तुम्हें मुझसे प्यार भी हो गया, वाह! खबरदार, जो तुम आज के बाद मेरे पास आसपास भी दिखे।
शिवानी के जाने के बाद करण को एहसास हुआ कि मैंने क्या किया। वो मेरे बारे में क्या सोच रही होगी? अगर उसने मैनेजमेंट से मेरी शिकायत कर दी तो वो मुझे कॉलेज से निकाल देंगे। ये सब सोच सोच करण का सर फटने लगा और वो वही एक कोने में सर पकड़कर बैठ गया। शिवानी ने इंट्रो में सुना था कि वो एक शॉप माइंड स्टूडेंट है और हो ना हो ये सब उसने किसी बहकाव में आकर किया है। इसलिए शिवानी ने करण की इस हरकत के लिए किसी से कोई कंप्लेन नहीं की। उस दिन के बाद से करण किसी से ज़्यादा बात नहीं करता, लेकिन जैसे ही उसे मौका मिलता, वो चुपके चुपके शिवानी को देख लेता, लेकिन दोबारा कभी बात करने की हिम्मत नहीं की। जब भी शिवानी कॉलेज नहीं आती तो करण उसकी सहेलियों से उसके ना आने की वजह पूछता। आखिरकार एक दिन करण ने थोड़ी हिम्मत की और शिवानी के पास जाकर उस दिन की बात के लिए माफ़ी मांगनी शुरू कर दी। करण तब तक घुटनों से सीधा ना उठा जब तक शिवानी ने उसे माफ़ नहीं कर दिया। उस दिन के बाद से वो दोनों आपस में अच्छे दोस्त बन गए और देखते ही देखते दोस्ती कब प्यार में बदल गई, उन दोनों को इस बात का पता ही नहीं चला। वो साथ में घूमते, साथ में पढ़ाई करते, ज़्यादातर उनका वक्त एक साथ बीतता। देखते ही देखते साल भी खत्म होने को आ गया था। दोनों ने होने वाली परीक्षा की अच्छे से तैयारी करी थी, लेकिन परीक्षा वाले दिन करण कॉलेज नहीं आया। करण को कॉलेज ना आया देखकर शिवानी ने तुरंत करण के नंबर पर फ़ोन लगाया, लेकिन करण का फ़ोन भी आउट ऑफ़ नेटवर्क आ रहा था। अब तो करण को लेकर शिवानी की चिंता और बढ़ गई। बाहर निकलकर करण को देखने ना जा सकी, लेकिन जितनी देर शिवानी परीक्षा हॉल में थी, उतनी देर तक शिवानी के मन में करण का ही ख्याल घूम रहा था। शिवानी चाहकर भी अपने मन को नहीं समझा पा रही थी। उसके मन में बुरे बुरे ख्याल आ रहे थे। परीक्षा देने के बाद शिवानी सीधा करण के घर पहुँची तो उसने देखा कि करण के घर पर ताला लगा हुआ है। शिवानी ने वहीं कुछ देर करण का इंतज़ार किया, लेकिन जब वो नहीं आया तो पड़ोस से पूछने पर पता चला कि वो अस्पताल अस्पताल गए हैं। पड़ोसी ने अस्पताल का नाम और पता बताया तो शिवानी बिना एक पल भी गवाए अस्पताल की ओर बढ़ चली। उसे काउंटर पर करण नाम के पेशेंट के बारे में पूछा, लेकिन उसे कोई जानकारी नहीं मिली। कुछ देर वो इधर उधर करण को ढूंढती रही, थक हार के वो एक टेबल पर बैठ गई। तभी शिवानी के कंधे पर राजू ने हाथ रखा। शिवानी ने नज़र उठाकर राजू को देखा तो उसने करण के बारे में पूछा। वो करण वार्ड नंबर पैंतीस में अभी राजू ने इतना ही कहा था कि शिवानी पागलों की तरह वार्ड नंबर पैंतीस की ओर भागी। वहाँ पहुंचकर शिवानी की नज़र इधर उधर घूम ही रही थी कि अचानक उसकी नज़र उस इंसान पर जाकर रुक गई, वो इंसान और कोई नहीं, करण ही था। शिवानी दौड़कर करण के गले लग गई। अचानक शिवानी को ख्याल आया कि अगर करण ठीक है तो ये अस्पताल में क्या कर रहा है। करण के बगल, करण के बगल लगे बेड पर एक महिला लेटी हुई है और वो महिला काफ़ी बुरी तरह घायल थी। उस महिला को देखते ही शिवानी ने अपना आपा खो दिया और करण को लगी बोलने।
अच्छा तो ये वजह है जिसके चलते तुम एग्ज़ाम देने भी नहीं आए। तुम जानते हो मुझे कितनी चिंता हो रही थी, लेकिन तुम्हें मेरी क्यों चिंता होने लगी? तुम्हें तो इसकी चिंता होगी। जब तुम मुझसे प्यार करते ही नहीं थे तो ये प्यार का खेल मेरे साथ खेला ही क्यों? क्योंकि मैं समझ चुकी हूँ कि जिसके लिए तुमने अपनी परीक्षा भी छोड़ दी, वो कोई ऐसी वैसी तो होगी नहीं। जब तुम इसके साथ प्यार करते हो, तुमने मुझे धोखा क्यों दिया? वाह वाह, क्या बात है मिस्टर करण। प्यार का खेल मेरे साथ और रंग रलियाँ किसी और के साथ। इतना सुनते ही जो करण अब तक शिवानी को समझाने की कोशिश कर रहा था, आक्रोश में आते हुए बोला हाँ यही है मेरा पहला प्यार, यही है। जिन्होंने मुझे प्यार का एहसास कराया था, यही है जिन्होंने मुझे प्यार का मतलब समझाया था। इसी के प्यार ने मुझे हिम्मत और हौसला दिया है। इन्हीं की वजह से मैं परीक्षा देने नहीं आया। इनके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, क्योंकि ये वही औरत है जिन्होंने मुझे जन्म दिया है। ये मेरी माँ है और यही मेरा पहला प्यार भी है। इतना कहकर करण रोने लग गया। कहते हैं कि मनुष्य का जीवन बड़ा ही अनमोल है और इस जीवन में तीन पड़ाव आते हैं। पहला बचपन, दूसरा जवानी और तीसरा बुढ़ापा। बचपन में जो प्यार होता है, वो पहला प्यार माँ बाप से ही होता है। दूसरी बार जो प्यार होता है, वो जवानी में होता है, लेकिन अब तो ये प्यार जवानी आने से पहले ही हो जाता है। जिसकी वजह से बच्चे नासमझी में कुछ ऐसा कर देते हैं जो उनके पहले प्यार के लिए मरने जैसा होता है। अब शिवानी को समझ नहीं आ रहा था कि वो किस तरह करण से इस पाप के लिए माफ़ी मांगे, क्योंकि शिवानी ने बिना सोचे समझे माँ बेटे के रिश्ते पर सवाल खड़ा कर दिया था। शिवानी ने फिर भी करण से माफ़ी मांगी। करण ने बताया कि सुबह जैसे ही वो एग्ज़ाम देने के लिए घर से निकला, उसकी माँ दही और चीनी खिलाने के लिए रसोई से आ रही थी, लेकिन उनका पाँव फिसल गया, जिसकी वजह से उनके सिर पर चोट लग गई। अब कोई भी बेटा अपनी माँ को इस हालत में छोड़कर तो एग्ज़ाम कैसे दे सकता है, तुम ही बताओ। परीक्षा तो मैं दोबारा भी दे सकता हूँ शिवानी, लेकिन अगर मेरी माँ को कुछ हो जाता तो मैं क्या करता? मेरे लिए मेरी माँ से बढ़कर कुछ भी नहीं है। इधर करण की माँ कब से होश में आकर करण की बातें सुन रही थी और रोए जा रही थी। अचानक सबकी नज़र उन पर पड़ी तो सबने उनको घेर लिया। करण बार बार पूछ रहा था कि माँ, आप क्यों रो रही हैं? क्या बात है? माँ ने जवाब देते हुए कहा, बेटा, ये तो खुशी के आँसू हैं। अगर मुझे चोट ना लगती तो मुझे पता कैसे चलता कि मैं तुम्हारा पहला प्यार हूँ? और इतना कहकर करण की माँ ने हँसते हुए कहा, कभी तुमने अपने दूसरे प्यार के बारे में नहीं बताया? अब ये कहाँ का इंसाफ है कि अपने पहले प्यार से सच छुपाया जाए? और इस तरह करण की माँ ने करण और शिवानी को आशीर्वाद देते हुए कहा कि तुम दोनों का प्यार ऐसे ही बना रहे और तुम्हें भी कोई प्यार करने वाला मिले। समाप्त। कहानी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे स्पॉटिफाई पे, अमेजॉन पे, गूगल पे और और भी यूट्यूब पे फॉलो करें, फेसबुक पे फॉलो करें StorywithNeety पर। तो मिलते हैं नई कहानी में नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए सबको नमस्ते, सबको प्रणाम।